नमस्कार दोस्तों, AGRICULTURE KING पे आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे KRIBHCO previous year question paper. बहुत सारे students का क्वेश्चन आ रहा था कि सर KRIBHCO का जो प्रीवियस ईयर paper है जो 2019 में हुआ था, उसका आप कहाँ से आपको pdf मिलेगा, कैसे आप क्वेश्चंस बाय क्वेश्चन आप देख सकते हैं। तो आज मैं उसको लेके आया हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ कि ये कहाँ से आपको मिल जाएगा। सबसे पहले हम देखिए, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि मैं ये किस वेबसाइट पे हूँ। agri exam नेम से ये वेबसाइट है। ये इससे आप अगर के फील्ड में तैयारी कर रहे होंगे तो आप इस वेबसाइट से भली बात परिचित होंगे। अगर नहीं है तो ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जहाँ पे आपको knowledge मिल जाएगी। जैसे आप होम पे वन लाइनर और agri quiz, new post, agri jobs, ये सारी चीज़ें इस पर मिलती हैं आपको। तो ये बहुत ही अच्छी साइट है, इस पर आप जाके जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर KRIBHCO का मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। और मैं आज ये फर्स्ट पार्ट है, इसमें मैं लगभग फिफ्टी क्वेश्चन discuss करूँगा। तो नेक्स्ट पार्ट का भी वेट करिएगा आप, जिसमें मैं सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पहला क्वेश्चन है, red colour of tomato is due to. जो लाल कलर होता है टमाटर का वो किस कारण से होता है? तो इसमें पहला है एंथोसाइनिन, दूसरा है कैरोटीन, तीसरा है आइसोथायोसाइनेट और लास्ट है नन ऑफ these. तो इसके राइट आंसर होगा लाइकोपीन, जो इसमें है नहीं, इसीलिए इसका राइट आंसर है नन ऑफ these. ठीक है, मैं आपको ये video लंबा होगा इसलिए मैं इसका डिटेल में नहीं बताऊंगा। अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं सारे जो क्वेश्चन हैं उनका डिटेल में, एंथोसाइनिन कहाँ पे यूज में होता है, जो कैरोटीन होता है उसका क्या यूज होता है, मैं सारी चीज़ें के बारे में discuss कर लेंगे। प्लीज़ आप अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, black cotton soil is best for the cotton because of. Cotton की जो खेती होती है उसमें सॉइल जो होता है, जो मिट्टी उसमें चाहिए वो काली मृदा सबसे अच्छी होती है, क्यों? तो इसका जो आंसर है वो रिटेन्ड मॉइस्चर, मतलब वो मॉइस्चर को होल्ड करके रखती है, मतलब उसमें जो पोर्स होते हैं बहुत कंजेस्टेड होते हैं इस सॉइल के, इसलिए जो लीचिंग प्रॉपर्टी है वो कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the process release energy in plant. किस प्रोसेस में जो एनर्जी होती है, ऊर्जा होती है, वो निकलती है? तो इसका राइट आंसर होगा रेस्पिरेशन। ठीक है, रेस्पिरेशन में एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, मतलब हीट इवॉल्व होती है, मतलब एनर्जी रिलीज होती है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ratio of water used metabolism to water lost by the plant through transpiration is known as. इसको कहते हैं हम water use efficiency. Water use efficiency का ही यही फॉर्मूला है कि द रेशियो ऑफ वाटर, मतलब पानी used by the plant metabolism, जो पौधे द्वारा काम किया गया उसमें पानी कितना यूज हुआ है और उसका रेशियो इंटू रेशियो, मतलब जो रेशियो दूसरा है वाटर लॉस, कितना वाटर लॉस हुआ है, इसको कहते हैं वाटर यूज एफिशिएंसी। ठीक, अगर कहीं भी कंफ्यूजन लगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं सॉल्व कर दूंगा।
In which of the following disease which is the most serious disease of okra, जो भिंडी का जो प्लांट है उसमें कौन सी इसमें से चारों में से कौन सी सीरियस डिजीज है? तो इसमें पहला है डाउनी मिल्ड्यू, दूसरा पाउडरी मिल्ड्यू, तीसरा येलो वेन मोज़ेक, चौथा रूट रॉट। तो इसमें इसका राइट आंसर होगा येलो वेन मोज़ेक। ये आप मैक्सिमम जो कुकुरबिटेसी फैमिली के जितने भी क्रॉप्स हैं उसमें ये आपको जो येलो वेन मोज़ेक है वो देखने को मिल सकता है, मोस्टली केसेस में देखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian seed act was passed in which year? इसका राइट आंसर है 1966, मतलब उन्नीस सौ छाछठ में ये सीड एक्ट पास हुआ था, ठीक है। Next question, which of the following is biennial crops, मतलब दो साल के लिए अवधि में कौन सी इसमें क्रॉप हो जाती है? इसका राइट आंसर है, इसका जो पहला ऑप्शन है कैरेट, दूसरा अनियन, तीसरा पोटैटो, चौथा टोमेटो। तो इसका राइट आंसर है carrot. Next question, how to convert the hectare into एकड़ बाय मल्टीप्लाई फ्रॉम, किस अंक से गुणा गुणा करने पर हम हेक्टेयर को एकड़ में बदल सकते हैं? तो इसमें इसका राइट आंसर है 2.4710, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who gave the double helix model of DNA? इसका राइट आंसर है Watson and Crick. Next question, SRI system of rice intensification, SRI system of rice cultivation was introduced from which country? किस देश द्वारा एसआरआई मेथड मतलब निकाला गया, इंट्रोड्यूस किया गया? तो इसका होगा राइट आंसर मेडागास्कर, ठीक है। आप इसको अच्छे जानते होंगे, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं है ये। थोड़ा अगर आप अच्छे से पढ़े हैं agriculture b.sc. अगर आप अच्छे से किए हैं तो आपको ये सारे क्वेश्चन करने में बिल्कुल कठिनाई नहीं होगी। Ratio of evapotranspiration to potential evapotranspiration is known as, इसका राइट आंसर होगा क्रॉप कोफिशिएंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, statistical test of determine whether two population means are different when the variance are known and the sample size is large is known as Z test. Z test का अगर आप डेफिनेशन देखेंगे तो आपको ये लाइन मिल जाएगी, ठीक है। The field experiment when fertility gradient is one direction which design is most used, कौन से डिजाइन में सबसे ज्यादा ये जो अगर एक्सपेरिमेंट मतलब फर्टिलिटी ग्रेडियंट जो होता है वो एक डायरेक्शन में होता है, तो इसका राइट आंसर होगा randomised block design, RBD. International rural women day is celebrated on which date? तो इसका राइट आंसर होगा 15 अक्टूबर। Next question, organism which is organism organisms which feed on living plants is known as, इसका राइट आंसर होगा हर्बीवोरस। बहुत इजी क्वेश्चन है। Mostly plant cell wall is made up of, ज्यादातर जो प्लांट सेल वॉल किससे बना होता है? तो इसका बहुत इजी आंसर सेलुलोज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the suitable temperature for nitrifying bacteria? कौन सा ऐसा सुटेबल टेम्परेचर इसमें बैक्टीरिया नाइट्रीफाई होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर 30 से 35 degree centigrade. Which method is used for plantation of coffee?
is slopy areas, मतलब जहाँ पे ढाल नुमा जो खेती होती है वो किन क्षेत्रों में, मतलब उस खेती को क्या कहते हैं, तो इसमें कंटूरिंग होगा। सीढ़ी नुमा खेती साउथ में ज़्यादा देखा जाता है। यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर, मतलब पानी को बचाने के लिए इसको किया जाता है कि पानी ज़्यादा वेस्ट ना हो, ठीक है। नेक्स्ट है who is the father of white revolution, इससे आप बहुत ही अच्छे तरीके से जानते होंगे कि इसका क्या आंसर है। पहला वर्गीस कुरियन, दूसरा स्वामीनाथन, तीसरा केएल चड्ढा और चौथा है डोकोचेव, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है वर्गीस कुरियन, वीके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है for the control of mites, mites को कंट्रोल करने के लिए कौन सा केमिकल यूज होता है? रोडेंटिसाइड्स, तीसरा वो सेकंड है एक्रीसाइड, तीसरा है इंसेक्टिसाइड, चौथा है फंगिसाइड। तो इसमें होगा एक्रीसाइड्स। रोटेंडी मतलब चूहों के लिए, एक्रीसाइड्स मतलब ये आपका होगा for the control of mites, insecticide मतलब इंसेक्ट्स के लिए, और दूसरा फंगिसाइड मतलब फंगल के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state is highest producer of chilli and turmeric, Andhra Pradesh का राइट आंसर होगा। अगर आप हाईएस्ट प्रोड्यूसर पढ़ते होंगे तो आप जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state is highest producer of soybean, इसका आंसर राइट होगा मध्य प्रदेश, ठीक है। इसमें आप, मैं इसलिए जल्दी जल्दी करवा करवा रहा हूँ क्वेश्चन क्योंकि समय बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, इस समय चल रहा होगा प्रिपरेशन, तो आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे जल्दी इस video को देख के, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि इस समय कैसे किससे क्वेश्चन किस लेवल के आते हैं। Which state is highest producer of pulses, इसमें भी जो फर्स्ट ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है गुजरात, चौथा है बिहार। कुछ देर video पॉज करके आप देख भी सकते हैं, उसके बाद मेरा आंसर सुन सकते हैं। video पॉज करिए और आंसर देखिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा MP, Madhya Pradesh. Next question है how many agroclimatic zone in India according to planning commission, तो प्लानिंग कमीशन के अकॉर्डिंग एग्रोक्लाइमेटिक जोन कितने हैं, तो इसका राइट आंसर है फिफ्टीन, ठीक है। नेक्स्ट है where is the central arid zone research institute located, तो इसका राइट आंसर होगा Jodhpur. Next question, what is the full form of ICRISAT, ICRISAT का फुल फॉर्म आप अच्छे जानते होंगे, international crop research institute for the semi arid tropics, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the best nitrogenous fertilizer for rice crop, कौन सा सबसे बेस्ट फर्टिलाइजर है राइस क्रॉप के लिए, इसका राइट आंसर होगा अमोनियम सल्फेट, क्योंकि अमोनिया अमोनिया के फॉर्म में अगर दिया जाए तो लीचिंग टेंडेंसी वो खत्म हो जाती है, ठीक है, मतलब ज़्यादा लीच नहीं होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the percentage of nitrogen in urea on the weight basis, मतलब तौल के हिसाब से कितने परसेंटेज होना मतलब होता है, कितना परसेंटेज होता है नाइट्रोजन उसमें, तो 46.05% ये आप अगर बोरी देखते होंगे यूरिया की देखे होंगे तो उसमें 46.05% लिखा रहता है। नेक्स्ट है 40 क्वेश्चन, जो आप इस video का लास्ट क्वेश्चन होगा, नेक्स्ट पार्ट टू में बाकी सारा मैं discuss करूंगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, leaf curl disease of cotton due to, जो लीफ कर्ल होता है, जो पत्तियां मुड़ जाती हैं, वो किस कारण से होती है? बैक्टीरिया, फंगस, व्हाइट फ्लाई और ऑल ऑफ दीज। तो ये मैक्सिमम देखा गया है व्हाइट फ्लाइज के कारण से, इसका राइट आंसर होगा व्हाइट फ्लाइज। तो आज के लिए बस इतना ही। इस video को अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, अपने जितने भी agriculture दोस्त हैं उनके पास शेयर कर दीजिए, और कोई भी जानकारी अगर आपको agriculture से रिलेटेड चाहिए हो, कृषि संबंधित, या फिर आपको चाहिए कि कौन सा paper कब आ रहा है, या फिर कंटेंट बेसिस पे चाहिए, तो आप इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे को कमेंट करिए आप, मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छी सुविधा दे पाऊँ और अच्छे से समझा पाऊँ। Thank you so much for watching. जय जवान, जय किसान, जय हिंद।